आज हम इस वीडियो में जानेंगे छः को छः बार लिख करके कैसे उत्तर तीन हजार लाए जाएं। तो हम छः को छः बार काम में लेंगे और यहाँ पर इसका जो आंसर है ना वो तीन हजार प्राप्त करेंगे। तो ये आंसर प्राप्त करने के लिए हमें यहाँ पर एक फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। तो फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट होता है, जैसे मान लो आपको तीन का फैक्टोरियल निकालना हो तो तीन का फैक्टोरियल किसके इक्वल होता है, तीन इंटू दो इंटू एक, यानी कि छः के इक्वल हो गया। इसी प्रकार से जो चार है ना, इसका फैक्टोरियल किसके इक्वल होता है, चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक, यानी चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस के बराबर होता है। उसी प्रकार से अगर अपन चेक करें तो हमारे पास तो छः था, तो छः के फैक्टोरियल की आवश्यकता पड़ेगी। तो छः का फैक्टोरियल होता है छः इंटू पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक। इनको आप गुणा करेंगे ना तो छः पंजे तीस, तीन चौक बारह, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर और एक जीरो, यानी कितना होता है, छः का फैक्टोरियल सात सौ बीस हो जाता है। तो आपको यहाँ पर छः के फैक्टोरियल काम में लेने हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे पहला छः का फैक्टोरियल प्लस दूसरा भी छः का फैक्टोरियल प्लस तीसरा भी छः का फैक्टोरियल प्लस चौथा भी छः का फैक्टोरियल, यानी हमने यहाँ पर चार छः तो यूज में ले लिए हैं। बाकी आगे देखते हैं क्या करेंगे। तो इस छः का फैक्टोरियल का मतलब होगा सात सौ बीस, दूसरे का भी कितना होगा सात सौ बीस, तीसरा छः का फैक्टोरियल भी सात सौ बीस और चौथा भी कितना होगा सात सौ बीस। अभी तक हमने चार ही छः को काम में लिया है, इनको अपन जोड़ेंगे ना, जीरो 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 तो जीरो रहेगा, दो दो चार दो छः और दो आठ हो जाएगा, सात और सात चौदह, सात इक्कीस और सात अट्ठाईस, ये हो गए दो हजार आठ सौ अस्सी। मतलब अभी तीन हजार से कुछ कम है, लेकिन अभी भी हमारे पास कितने बचे हुए हैं, दो छः बचे हुए हैं, तो कम है तो इसका मतलब हमें प्लस करना पड़ेगा। तो इसमें हम प्लस करेंगे छः का फैक्टोरियल, लेकिन छः का फैक्टोरियल प्लस करेंगे तो सात सौ बीस मिलेगा, सात सौ बीस से तो ये क्या संख्या बहुत बड़ी हो जाएगी, फिर ज़्यादा हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, छः के फैक्टोरियल में यहाँ पर अपन फिर छः का भाग लगा देंगे इसको कम करने के लिए। अब छः के फैक्टोरियल में छः का भाग लगाएंगे तो कितना उत्तर आएगा, छः का फैक्टोरियल कितना होता है सात सौ बीस, और इसमें डिवाइड किसका लगाएंगे आप, छः का। तो इस सात सौ बीस में जब आप इस छः का भाग लगाएंगे ना तो यहाँ पर कितना आएगा, छः एकम छः, छः दूनी बारह, मतलब एक सौ बीस ही आएगा। छः को चेक कर लो, छः बार ही लिखा तो है क्या, एक दो तीन चार पाँच छः, इन छः चार को तो हमने सात सौ बीस लिख करके जोड़ दिया। एक छः का फैक्टोरियल सात सौ बीस बना, उसमें एक छः का हमने भाग लगा दिया तो वो एक सौ बीस बन गया। अब इनको हम जोड़ लेते हैं, जीरो का तो जीरो रहेगा, आठ और दो फिर से जीरो हो जाएगा दस, आठ एक नौ और एक फिर से दस, और दो और एक तीन। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, छः को छः बार लिख करके इसका जो आंसर है ना वो तीन हजार आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर गणित की संख्याओं का ये खेल आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।